स्टूडेंट्स एंड एस्पायरेंट्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel daily GS dose पर। हमेशा की तरह एक बार फिर हम आपके सामने हाजिर हो गए हैं अपने अपग्रेडेड कंटेंट और वीडियो के साथ। तो जैसा कि आप आज का टॉपिक जान गए हैं, आज का टॉपिक है most important hundred questions on chemistry. Chemistry और physics और बायो, General Science मिला के एक बहुत बड़ा पोर्शन आता है, एक बहुत रेलिवेंट पोर्शन आता है हर एग्जाम में। तो आज का जो कंटेंट वो है हंड्रेड क्वेश्चंस का बड़ा कंटेंट है, बिना वक्त ज़ाया करते हैं चलते हैं सीधे अपने सवालों की ओर। उम्मीद करते हैं कि आपने physics की प्लेलिस्ट देखी होगी मोस्ट इंपॉर्टेंट हंड्रेड क्वेश्चंस की। अगर नहीं देखी है तो उसका लिंक मैं वीडियो, जो वीडियो का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर करूंगी, आप उसे ज़रूर देखिएगा। एक General Science की मैराथन भी हमने कराई है, अगर वो भी आपने नहीं देखी है तो उस वीडियो का भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर शेयर करूंगी। ये वीडियोज़ आपके लास्ट टाइम रिविजन के लिए एग्जाम के परफेक्ट हैं। चलते हैं सीधे सवालों की ओर बिना वक्त गवाए। तो आज बात करते हैं chemistry के मोस्ट इंपॉर्टेंट हंड्रेड क्वेश्चंस की, जिसमें कि पहला सवाल है what is used in nuclear reactor as a moderator. तो बात करते हैं कि मॉडरेटर क्या होता है। मॉडरेटर होता है it is a kind of substance that bring temperature down. कोई भी रिएक्शन होता है तो उसमें इस सब्सटेंस को यूज किया जाता है उसका जो तापमान है उसको कम करने के लिए। It is also known as heavy water. तो क्या होता है, इसका सही जवाब है ड्यूटीरियम ऑक्साइड यूज किया जाता है, डी टू ओ। अगले सवाल पे चलते हैं, which metal is in liquid state at room temperature. तो ये जो सवाल आता है अक्सर इसका जो जवाब होता है वो होता है मरकरी, यानी कि एच जी। मरकरी जो है वो लिक्विड स्टेट में रहता है रूम टेम्परेचर पे, पर एक ऐसा और मेटल है जो लिक्विड ही रहता है रूम टेम्परेचर पे। क-, कई बार एमसीक्यूज में मरकरी को नहीं देते हैं एज ऑप्शन, तो अगर मरकरी नहीं होगा तो उसका जो सही जवाब होगा वो होगा गैलियम। गैलियम मार्क करके आइएगा। चलते हैं अगले सवाल पे। Elements are non metal, why electronegative. So जो एलिमेंट्स बेसिकली एलिमेंट्स जो होते हैं बेसिकली दो तरह के होते हैं, मेटल्स और नॉन मेटल्स। बात करें जो नॉन मेटल्स होते हैं वो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रोनिगेटिव होते हैं क्योंकि वो बोरो करते हैं इलेक्ट्रॉन और, अ, अपने आप को बाउंड करने के लिए, और मेटल्स जो होते हैं वो इलेक्ट्रोपॉजिटिव होते हैं, they are loosely bound by their one electron. तो बेसिकली नॉन मेटल्स जो होते हैं वो इलेक्ट्रोनिगेटिव होते हैं। बात करते हैं अगले सवाल की, what is known as artificial silk. किसे कहते हैं आर्टिफिशियल सिल्क? इसका जो सही जवाब है वो है रेयॉन। रेयॉन को कहते हैं आर्टिफिशियल सिल्क। अगला सवाल, नाइट्रस ऑक्साइड यानी कि एन टू ओ, इसका केमिकल फॉर्मूले का नाम है। It's, it's also known as, इसको और क्या कहते हैं, लाफिंग गैस। आपने देखा होगा कई पिक्चरों में भी, कई मूवीज में भी लाफिंग गैस को यूज किया जाता है as a, uh, as to, as if to create a scene, a comedy scene. तो ये लाफिंग गैस बेसिकली जो होती है एन टू ओ होती है। इसको अगर आप इनहेल कर लें तो आप एक कॉन्टिन्यूअस साइमल्टेनियस रिएक्शन एक तरह से आप हंसते ही रहेंगे। चलते हैं अगले सवाल पे, which compound is use to prepare waterproof clothes. तो वाटरप्रूफ क्लोथ्स जो होते हैं वो रेनकोट्स और अम्ब्रेलाज बनाने के काम आते हैं। कौन सा कंपाउंड यूज होता है इन्हें बनाने के लिए? कैल्शियम हाइड्राइड। अगले सवाल पे चलते हैं, which noble gas is also known as stranger gas. किसको कहते हैं? जिनॉन को कहते हैं। अगले सवाल पे चलते हैं, which acid is also known as oil of vitriol.
तो ऑयल ऑफ विट्रॉयल किस एसिड का दूसरा नाम है? तो सल्फ्यूरिक एसिड यानी कि H two S O four को कहते हैं ऑयल ऑफ विट्रॉयल। अगले सवाल पे चलते हैं। For making of parachute which polymeric substance is used? Parachute बनाने के लिए कौन सा पॉलीमेरिक, कौन सा पॉलीमर सब्सटेंस यूज होता है? इसका सही जवाब है विस्कोस। चलते हैं अगले सवाल पे। Acid rain is caused when the air is polluted by gases. तो कौन सी ऐसी गैस होती हैं जो एसिड रेन को कंपोज करती हैं और फिर वो एसिड रेन जो है धरती पे गिरती है तो बहुत सारी चीज़ों में खराबी लाती है, डिवास्टेट करती है। तो बेसिकली एसिड रेन जो कंपोज होती है वो होती है नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड से, यानी कि एन टू ओ और एस ओ टू से मिलकर। बात करते हैं अगले सवाल की। All noble gases are colorless and odorless. These one-liner questions are very important for your papers. हमने इनको कंपाइल ही इसी तरीके से किया है। कुछ क्वेश्चंस इसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के मतलब प्रीवियस ईयर पेपर्स के क्वेश्चंस में से लिए हैं, कुछ हमने ऐसे क्वेश्चंस लिए हैं जो मॉक टेस्ट में आते हैं, जनरली पूछे जाते हैं पेपर में, और कुछ हमने अपना ऑब्जर्वेशन लगा के इन सवालों को एक तरह से कंबाइन करके बहुत सारे सवालों में से ये हंड्रेड सवाल हम आपके लिए लेके आए हैं जो आपके लिए डेफिनेटली बेस्ट प्रूव होगा अगर आप इस वीडियो को as a last time revision लेकर चल रहे हैं। बिल्कुल भी आपको निराशा नहीं होगी। जब आप इन सौ सवालों को पढ़ के उठेंगे तो आपको लगेगा कि हाँ, chemistry में एक इंपॉर्टेंट रेलेवेंट पोर्शन हमने कंप्लीट कर लिया है। चलते हैं अगले सवाल पे। Which is used as a water purifier? तो क्या यूज किया जाता है? एलम यानी कि फिटकरी को यूज किया जाता है एज अ वाटर प्यूरिफायर। अगले सवाल पे चलते हैं। Aluminium is extracted from which ore? ये पर्टिकुलर क्वेश्चन इतने पेपर्स में आ चुका है, इतने प्रीवियस ईयर पेपर्स में आ चुका है, अलग अलग एग्जाम्स के। पूछा जा रहा है कि कौन से ओर से, धातु से एल्यूमिनियम जो है, जस्ता जो है उसको एक्सट्रैक्ट किया जाता है, निकाला जाता है। इसका सही जवाब है बॉक्साइट ओर से। अगले सवाल पे चलते हैं। The process is used to synthesize ammonia. जिस प्रोसेस को, जिस प्रोसेस से कह सकते हैं कि अमोनिया एन एच थ्री जो होती है उसको सिंथेसाइज किया जाता है, उसका नाम है हेबर्स प्रोसेस। बात करते हैं अगले सवाल की। विच कंपाउंड या acid is commonly known as aspirin? क्या नाम है उसका? एसिटिलिक सैलिसिलिक एसिड यानी एसिटिलिक सैलिसिलिक एसिड, इसको कहते हैं एस्पिरिन। अगले सवाल पे चलते हैं। Which is which gas is used to fill balloons? जो ये गुब्बारे ऊपर चले जाते हैं हवा की ओर, तो what gas is filled in them? Helium is filled in those air balloons. अगले सवाल पे चलते हैं। What is also known as baryta water? तो बेरेटा वाटर किसको कहते हैं? बेरियम हाइड्रोक्साइड को कहते हैं। बात करें बेरियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला होता है बी ए ओ एच टू, हाँ B A O H two जो है उसको बैरेटा वाटर भी कहते हैं। अगले सवाल पे चलते हैं। Best source of vitamin D. तो best source of vitamin D क्या होता है? सनलाइट। सनलाइट को अगर माना जाए तो ये सबसे ज्यादा उच्च स्रोत होता है विटामिन डी का। हमारी बॉडी में जब विटामिन डी की कमी हो जाती है तो डॉक्टर रिकमेंड करता है कि हमें धूप में बैठना चाहिए, या पेशेंट में जिसको विटामिन डी की कमी होती है उसे धूप में बैठने के लिए, सुबह की नरम धूप में बैठने के लिए उसको प्रिस्क्राइब किया जाता है। इसी तरह से फिश लीवर कॉड ऑयल जो होता है वो भी विटामिन डी का रिच सोर्स होता है। अगले सवाल पे चलते हैं। Which gas is the chief component of biogas? Biogas का चीफ कंपोनेंट क्या है? इसका नाम है मीथेन। अगले सवाल पे चलते हैं। What is the purest form of carbon found in nature? बात करें सबसे शुद्ध फॉर्म यानी सबसे शुद्ध रूप जो है कार्बन का प्रकृति में, वो क्या है? उसका नाम है डायमंड। अगले सवाल पे चलते हैं। The chemical name of washing soda, तो क्या है केमिकल नेम? सोडियम कार्बोनेट है। सोडियम कार्बोनेट का केमिकल फॉर्मूला होता है N A two C O three, इसको कहते हैं वॉशिंग सोडा भी। अगले सवाल पे चलते हैं। What is the chemical name of chromic acid? Chromium trioxide. अगले सवाल पे चलते हैं। Chemical name of picric acid. ये पिक्रिक एसिड के दो बार तीन बार सवाल आ चुके हैं कई एग्जाम्स में, इस वजह से हमने इस क्वेश्चन को चूज किया। थोड़ा सा कॉमन से हट के है, इस वजह से ये सवाल ऑफन पूछ लिया जाता है पेपर्स में। पिक्रिक एसिड का केमिकल नेम क्या है? इसका सही जवाब है ट्राइनाइट्रोफिनॉल। अगले सवाल पे चलते हैं। In photography which chemical is used as a fixer? कुछ चीज़ें खराब हो जाती हैं तो एज अ फिक्सर किस केमिकल को यूज किया जाता है फोटोग्राफी में कि फोटो खराब नहीं हो और या कुछ सेक्शन उसके एडिट करके ठीक कर लिए जाएं, तो that which chemical is used? Sodium thiosulphate is used as a fixer in photography. बात करते हैं अगले 25वें सवाल की। What are used to control the chain reaction in a nuclear reactor? तो चेन रिएक्शन को कंट्रोल करने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है? कैडमियम रॉड्स का इस्तेमाल किया जाता है। अगले सवाल पे चलते हैं। In sunlight chloroform is converted into a poisonous gas. ये जो क्लोरोफॉर्म होता है जिससे थोड़ी देर के लिए आदमी को अनकॉन्शियस कर सकते हैं, हम बेहोश कर सकते हैं, ऑफन यूज किया भी जाता है, हमने मूवीज में भी देखा है कि कई लोग जो हैं क्लोरोफॉर्म का यूज करते हैं। तो बेसिकली क्लोरोफॉर्म एक, अ, अगर सनलाइट में इसको एक्सपोजर मिल जाए, सनलाइट में अगर इसको दिखा दिया जाए, निकाल दिया जाए, तो ये एक पॉइजनस गैस बन सकती है और इससे मौत भी हो सकती है। तो जो इसका जो बेसिकली नाम है वो होता है फॉस्जीन। अगले सवाल पे चलते हैं। विच विटामिन कंटेन्स कोबाल्ट? कौन सा विटामिन है? Vitamin B twelve. अगले सवाल पे चलते हैं। Which is one of the most common preservatives used in food processing industry? तो food, uh, preservatives basically क्या होते हैं? कोई भी कैंड फूड या पैक्ड फूड होता है तो उसको प्रिजर्व करने के लिए कि वो काफ़ी लंबे समय तक चले और वो ख़राब ना हो, तो कौन सी ऐसी चीज़ है जो as a common preservative use की जाती है फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री में? इसका नाम है बेंजोइक एसिड। बात करते हैं अगले सवाल की। Which compound are responsible for permanent hardness of water? तो कौन सा कंपाउंड रिस्पॉन्सिबल होता है? Sulphates and chlorides of calcium and magnesium. अगले सवाल पे चलते हैं। द टेम्परेरी हार्डनेस, बात अभी हमने की थी परमानेंट हार्डनेस की, अब बात कर रहे हैं temporary hardness of water is caused caused of because of which compound? So basically it is caused be-, because of bicarbonates of calcium and magnesium. Both these questions are compulsory, which is in regard with the permanent hardness of water and the temporary hardness of water. Coming on to the next question, copper is extracted from which ore? Copper जो extract किया जाता है, निकाला जाता है, वो किस ओर से निकाला जाता है? कॉपर पायराइट से निकाला जाता है। अगले सवाल पे चलते हैं। When there is dead organisms are transformed into petroleum and natural gas, कब ऐसा होता है? तो it happens when there is absence of air. अगर हवा की कह सकते हो उपलब्धि ना हो, यानी हवा ना हो, किसी जगह पे एब्सेंस हो उसका, तो डेड ऑर्गेनिजम्स को भी पेट्रोलियम और नेचुरल गैस में बदला जा सकता है। बात करें अगले सवाल की। अगला सवाल कह रहा है deuterium is of hydrogen, deuterium hydrogen का क्या है? तो बेसिकली इसका सही जवाब है आइसोटोप है। अगले सवाल पे चलते हैं। The weight of iron when it's undergoing the process of rusting, rusting को हिंदी में कहते हैं जंग लगना, लोहे पे अक्सर जंग लग जाती है। तो बेसिकली वेट पूछा है कि जो लोहे का, जैसे मान लीजिए कि 100 ग्राम का लोहा है और उसमें जंग लग गई, तो जो लोहे का वजन है वो बढ़ेगा घटेगा या सामान्य रहेगा, क्वेश्चन ये पूछ रहा है। तो सवाल का जो जवाब है वो है इंक्रीज, यानी कि लोहे का अपना वजन प्लस जो जंग उस पर लगती है उसका वजन ऐड ऑन होके टोटल वेट इंक्रीज हो जाता है, बढ़ जाता है। अगले सवाल पे चलते हैं। Efficiency of the catalyst depends on its, तो कैटलिस्ट बेसिकली क्या होता है, एक इस, एक इस तरह का सब्सटेंस होता है जो केमिकल रिएक्शन को तेज कर देता है, फास्ट कर देता है, उसकी जो वर्किंग होती है। तो डिपेंड किस पे करता है, ये मॉलिक्यूलर स्टेट पे डिपेंड करता है। बात करते हैं अगले सवाल की, eggshell is made up of, very easy question, eggshell is made up of calcium carbonate. Calcium carbonate के केमिकल फॉर्मूले की बात करें तो सी ए सी ओ थ्री होता है। अगले सवाल पे चलते हैं। Which vitamin are fat soluble, तो फैट सॉल्युबल, वाटर सॉल्युबल, ऐसे दो विटामिन, दो कैटेगरीज में बांट दिया जाता है सारे ही विटामिन को। तो जो विटामिन ए, डी, ई और के होता है ये फैट सॉल्युबल होता है। बात करें विटामिन बी और विटामिन सी जो होते हैं और विटामिन बी के जो सब विटामिन होते हैं ये सब आते हैं वाटर सॉल्युबल विटामिन में। चलते हैं अगले सवाल पे। Which was the first organic compound synthesized in a lab and was done by whom? पहला first organic compound synthesized, so it is thus urea by Friedrich Wohler. अगले सवाल पे चलते हैं। फ्यूज वायर, जो फ्यूज वायर होता है जिससे फ्यूज बेसिकली एक इस तरह का फ्यूज एक सिस्टम सेट किया जाता है जिससे कि अगर कहीं पे भी शॉर्ट सर्किट हो तो वो तुरंत कनेक्शन को कट कर देता है और वहीं से ही इस तरह के जो आ, कह सकते हैं डिजास्टर होते हैं उससे बच जाता है। तो ये जो वायर होता है बेसिकली इसमें रेजिस्टेंस बहुत हाई होता है। किससे बना होता है ये वायर? इसका सही जवाब है लेड और टिन से। अगले सवाल पे चलते हैं। It's use to coat galvanised iron, यानी कि लोहे को जंग से बचाने के लिए उस पर पेंट किया जाता है, उस पर गैल्वेनाइजेशन किया जाता है कि वो जंग ना लगे उस पर। तो गैल्वेनाइजेशन किस चीज़ की कोटिंग होती है लोहे पे? तो बात करें उस गैल्वेनाइजेशन में जो मेन चीज़ यूज होती है उसको कहते हैं जिंक, यानी कि जेड एन। अगले सवाल पे चलते हैं। Which gases are used by sea divers for under water breathing? तो सी डाइवर्स के लिए बहुत सरल सा सवाल है, समझ में आ रहा है कि सी डाइवर्स जो हैं जो समुद्र के निचले तल पे जाते हैं और खोज करते हैं वहाँ के लाइफस्टाइल की, हैबिटेट की, वो पानी के अंदर किन चीज़ों के इस्तेमाल से पानी के अंदर वो सांस ले पाते हैं। तो ऑक्सीजन तो एक मस्ट है, इसके साथ क्या यूज़ होता है? हीलियम यूज़ होता है। बात करते हैं अगले सवाल की। And which gases are helpful for ripening of raw fruits? कच्चे फलों को पकाने के लिए कौन सी गैस यूज़ होती है? एथिलीन और एसिटिलीन यूज़ होती है। चलते हैं अगले सवाल पे।
What is found in an ore is known as gangue. किसी ओर में कोई चीज़ जो पाई जाती है जिसका नाम होता है गैंज, तो उस गैंग को जो है बेसिकली वो क्या होता है, किस चीज़ को कहा जाता है गैंग अगर किसी ओर में पाया जाता है तो वो होती है इम्प्योरिटीज़, उसकी जो खराब सब्सटेंसेस होते हैं ना ओर के, उसको कहा जाता है गैंग। चलते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल कह रहा है कि iron is extracted from which ore, iron किस ओर से लिया जाता है? वेरी इजी, हेमेटाइट से लिया जाता है। अगले सवाल पे चलते हैं। Kerosene is a mixture of, तो केरोसिन का तेल जो होता है, हिंदी में मिट्टी का तेल इसको कहते हैं, तो ये किसका मिक्सचर होता है? ये होता है एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन्स का मिक्सचर होता है। अगले सवाल पे चलते हैं। Which element is used for making lead pencil? Very easy, graphite is used to make lead pencil. अगले सवाल पे चलते हैं। लाइटेस्ट मेटल, तो कौन सा होता है लाइटेस्ट मेटल? लिथियम। बात करें कि सबसे ज्यादा हार्डेस्ट मेटल कौन सा होता है, वो होता है टंगस्टन। चलते हैं अगले सवाल पे। What is the main ore of mercury, यानी मरकरी को किस ओर से एक्सट्रैक्ट किया जाता है? इसका सही जवाब है सिनाबार से। अगले सवाल पे चलते हैं। Which metal is found in the highest proportion in earth crust, यानी कि अर्थ की जो सतह यानी पृथ्वी की जो सतह है इसमें सबसे ज्यादा कौन सा मेटल पाया जाता है, एकदम हाई प्रपोर्शन में, सबसे ज्यादा परसेंटेज इसको ही पाए जाने का है, तो कौन सा मेटल है? एल्यूमिनियम है, जस्ता है। बात करें अगले सवाल की, तो mine explosions are mostly caused by the mixing of air and methane. जो माइन में जो एक्सप्लोजन हो जाते हैं तो ये बेसिकली होते हैं मीथेन और हवा का जब डायरेक्ट कॉन्टैक्ट होता है तो ये एक्सप्लोजन्स टेक प्लेस करते हैं। अगले सवाल पे चलते हैं। What is the compound that is used in nail polish remover? तो नेल पॉलिश रिमूवर में क्या यूज होता है ऐसा जिससे कि नेल पेंट को वो इरेज कर देता है इजीली? तो बेसिकली एसीटोन यूज होता है। एसीटोन जो होता है, बात करें कि नेल पेंट में कौन सा, अ, केमिकल कंपाउंड यूज होता है, तो उसमें यूज होता है पॉलीमर, जिसको, जिसको नाइट्रोसेल्यूलोज भी कहते हैं। तो बेसिकली दो तरह की चीज़ें हैं। अगर आपसे पूछा जाएगा कि नेल पेंट में कौन सा केमिकल कंपाउंड होता है तो उसको कह सकते हैं कि नाइट्रोसेल्यूलोज यानी पॉलीमर, और बात करें नेल पेंट रिमूवर में तो वो होता है एसीटोन। अगले सवाल पे चलते हैं। Natural rubber is a polymer derive from, तो ये डिराइव किया जाता है आइसोप्रीन से। अगले सवाल पे चलते हैं। The coating of non stick cookware is of, ये जो नॉन स्टिक कुकवेयर की कोटिंग होती है जिसपे खाना चिपकता नहीं है सतह से, तो ये किस चीज़ की कोटिंग की जाती है? ये कोटिंग की जाती है पॉलीटेट्राफ्लूरोएथिलीन यानी पी टी एफ ई, इसको टेफ्लॉन भी कहते हैं। अगले सवाल पे चलते हैं। The nuclear fusion on Earth's, uh, sun surface results into the formation of atoms. तो ये जो बेसिकली ये जो एटम्स होते हैं ये हीलियम के एटम्स होते हैं जो सन सरफेस पे न्यूक्लियर फ्यूजन टेक प्लेस करता है। अगले सवाल पे चलते हैं। Organic compounds are only soluble in, the answer is non polar solvents. अगले सवाल पे चलते हैं। This is also known as fool's gold. तो किसको फूल्स गोल्ड कहा जाता है? फूल्स गोल्ड यानी मूर्खों का सोना। क्यों कहा जाता है मैं बताती हूँ आपको। आयरन पायराइट को कहा जाता है फूल्स गोल्ड क्योंकि ये बहुत हद तक गोल्ड की तरह लगता है। आयरन पायराइट को अगर पॉलिश कर दिया जाए तो बहुत हद तक ये, अ, कह सकते हैं कि सोने की ही तरह लगता है, लेकिन एक अनट्रेंड आई के लिए सोने की तरह हो सकता है, लेकिन जिसको, जिसकी नज़रों को बहुत परख है सोने की और उसकी, अ, प्योरिटी की, वो इसको एक मिनट में पहचान लेगा कि ये जो है असली सोना नहीं है। इसीलिए इसको फूल्स गोल्ड कहा जाता है, यानी मूर्खों का सोना। अगले सवाल पे चलते हैं। This is in an oxidation process what happens. The oxidation process में लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होता है। अगले सवाल पे चलते हैं। Oxides of metal are alkaline. Metals के जो ऑक्साइड्स होते हैं उनका वो अल्कलीन होते हैं नेचर में। अगले सवाल पे चलते हैं। Ozone is in nature diamagnetic. Diamagnetic जो ओजोन जो होता है ओ थ्री, तो वो जो होता है डायमैग्नेटिक होता है नेचर में। अगले सवाल पे चलते हैं। The chemical composition of paper is that of a cellulose. जो सेल्यूलोज का जो, अ, कह सकते हैं केमिकल कॉम्पोजिशन होता है, वही केमिकल कॉम्पोजिशन एक पेपर का भी होता है। अगले सवाल पे चलते हैं। Paraffin wax is the correct answer is saturated hydrocarbon. Next question, in which type of rocks is petroleum या फॉसिल फ्यूल फाउंड? तो in which type of rocks? Sedimentary rocks. Next question, what is called as white gold? Platinum is known as white gold. Very important question, also an easy one. Next question, what is the purest form of iron? बात हमने की थी कि प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ कार्बन क्या है, तो वो है डायमंड, लेकिन अगर आयरन पूछा जाएगा तो इसका जो सही जवाब है वो है रॉट आयरन, यानी कि, अ, wrought iron is the purest form of iron. Next question, which ore is used to extract radium? ये ओर वाले क्वेश्चंस बहुत आते हैं कि पर्टिकुलर कौन सा मेटल है, एक मेटल है वो किस ओर से एक्सट्रैक्ट किया गया है, उसको किससे निकाला जाता है, तो जो रेडियम है उसको किस ओर से एक्सट्रैक्ट किया जाता है, उसका सही जवाब है pitch blende. Next question, solder is an alloy of tin and lead. Next question, which radioactive isotope is used in cancer treatment? तो this is cobalt 60. Next question, what is the element common to all acid? ऐसा एलिमेंट जो हर एसिड में कॉमन है, हर एसिड में कॉमनली पाया जाता है, तो what is that? That is hydrogen. Next question, this is created by alloying iron and chromium, यानी आयरन और chromium. Alloy is basically a mixture of metals and non-metals. So basically when iron and chromium are mixed together, this is formed. What is formed? Stainless steel, जिसमें हम अक्सर जो रोज़मर्रा की जो, अ, बर्तन होते हैं वो स्टेनलेस स्टील के ही होते हैं, और वो जो स्टेनलेस स्टील बनता है वो बनता है आयरन और क्रोमियम के मिक्सचर से। अगले सवाल पे चलते हैं। The lustre of a metal, जो लस्टर और शाइन होता है मेटल में, why it is, this is because due to presence of free electrons. Next question, which mineral element is found in chlorophyll? Mineral element कौन सा होता है? मैग्नीशियम होता है। Next question, the most abundant element in the earth's crust, I told you this is oxygen. Next question, the term catalysis was coined by, catalysis term किसने दिया था? बात हमने की थी कि कैटलिस्ट क्या होता है, तो लेकिन कैटालिसिस पूछा जा रहा है, तो कैटालिसिस का जो टर्म दिया था वो दिया गया था जॉन्स जैकब बर्जीलियस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
हम होप करते हैं कि आप यहाँ तक हमारे साथ आए होंगे, वीडियो में कहीं पे भी स्किप नहीं कर रहे होंगे, क्योंकि हम उम्मीद बेसिकली करते हैं कि आपके लिए हम ऐसा कंटेंट लेकर आएँ जिस, जिसमें कहीं पे भी आपका लॉस ना हो समय का और आप मोर एंड मोर ग्रास्प करें अपने डेली कंटेंट के लिए, अपने जो आपका जो Daily GS Dose आपका पर्टिकुलर टारगेट है ऑन अ डेली बेसिस, वो कहीं से भी डिस्टर्ब ना हो, कहीं से भी थोड़ा सा समय ना जाए और मोर एंड मोर नॉलेज आप लेस एंड लेस टाइम में ग्रैस्प करें। तो बेसिकली यही एक मोटिव रहता है। मैं उम्मीद करती हूँ कि बस एक स्पीड अच्छी बनाती चलूँ और कहीं पे भी आप वीडियो को स्किप नहीं करें, आप भी उस स्पीड को मेंटेन करें और हमारे साथ क्वेश्चंस का आंसर देखते चलें। चलते हैं अगले सवाल पे। Which element is in the primary reason for radioactivity found in human body? Which element? It's potassium 40। Next question, germanium and ultra pure metal is purified by which method? तो किस मेथड से इसको प्योर किया जाता है? This is purified by zone refining. Next question, tooth enamel, ये जो दांत के ऊपर कोटिंग होती है एनामल की, दिस इज द हार्डेस्ट कह सकते हैं coating in the whole body. तो basically tooth enamel is made up of, it's made up of hydro, hydroxyapatite, a mineral compound of calcium and phosphate. तो फॉस्फेट और कैल्शियम को मिला के एक मिनरल कंपाउंड क्रिएट किया जाता है, तो वो जो हाइड्रोक्सापेटाइट होता है उससे बनता है tooth enamel. That's why it's the hardest. Next question, which gas is filled inside a tube light or a tube bulb? It is mercury vapor and argon. Next question, in an aqueous solution of acetic acid, तो क्या होता है, uh, aqueous solution? It is vinegar, सिरका। हिंदी में चलते हैं। Uh, which vitamins are water soluble? I told you B, uh, I mean fat soluble were A, D, E and K. So water soluble are B and C. Next question, silver turns black यानी tarnish because of its reaction. जब भी आप चांदी को देखें कि कहीं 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 पे होता है, किसी किसी स्टेट में भी इंडिया के, कि चांदी जो है उसका रंग एकदम काला हो जाता है और कहीं कहीं पे ऐसा नहीं भी होता है ऑल्सो। तो बेसिकली कहीं पे पानी पे फ़र्क होता है, कहीं की हवा में फ़र्क होता है, तो वो ऐसा क्या कंपाउंड है जो टार्निश कर देता है, जो एक शाइन होती है सिल्वर की उसको कम कर देता है and turns it over more to black. Why? So it reacts, basically silver reacts with sulfur. So maybe sulfur can be produced, can be present in air or maybe in water, and that is why when silver reacts with sulfur it starts turning black. Next question, melting of ice can be prevented with the use of gelatin. Next question, a bee sting can contains which acid? जब कोई मधुमक्खी काट लेती है तो कौन सा एसिड होता है जिससे स्वॉलन अप हो जाता है वो एरिया पूरा, बी स्टिंग वाला एरिया? तो basically the answer is methanoic acid. Next question, an orange contains which acid? Which acid? Easy question, citric acid. Next question, etching of glass is done with the help of. Etching होता है बेसिकली, बेसिकली इसको एम्बॉसिंग भी कहते हैं। किसी भी ग्लास पे जब कोई आर्ट फॉर्म डिजाइन या क्रिएट किया जाता है, उस पर आर्ट की जाती है, तो उसको कहा जाता है एचिंग। उसको किस कंपाउंड से, किस केमिकल कंपाउंड की हेल्प से उस पर एम्बॉसिंग या एचिंग की जाती है, ड्राइंग की जाती है, तो वो की जाती है हाइड्रोफ्लोरिक एसिड एच एफ से। अगले सवाल पे चलते हैं, which acid is also used in soft drinks?
Easy question. The acid used in soft drink is carbonic acid, H2CO3. Next question, silver iodide is used as a seed agent for making of artificial rain. Artificial rain कराई जाती है जब कहीं भी किसी भी लोकेशन पे जो पॉल्यूशन कंटेंट होता है वो बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है and there is a need to settle down all the pollutant particles of air, तो फिर एक आर्टिफिशियल रेन कराई जाती है जिसका मेन कंपोजिशन होता है सिल्वर आयोडाइड। नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं। What is used as a catalyst for the synthesis of sulfuric acid by contact process? तो what is it's platinum PT. Next question, vanaspati ghee is synthesized with the help of which catalyst? तो किस कैटलिस्ट की मदद से सिंथेसाइज होता है? निकल की हेल्प से, एनआई की हेल्प से। Swelling of bread takes place. Bread को जब भी कभी बेक किया जाता है, मैदे को ब्रेड कह सकते हैं, फाइन फ्लावर को जब भी बेक किया जाता है, it turns into, uh, quite swollen up substance. So why it happens? Why does bread swell up too much? It, it's because the presence of carbon dioxide. Next question, cigarette lighters contain which gas? तो ब्यूटेन उसमें होती है जिसकी वजह से, अ, उसकी जो, अ, जो मतलब आग जो होती है उसमें ब्यूटेन प्रेजेंट होती है पूरे लाइटर में, and that is why we can lit up any time. Next question, which gas is used in fire extinguisher? The gas used in fire extinguisher is carbon dioxide. Next question, this is termed as a metal of future. तो मेटल ऑफ फ्यूचर किसे कहा जाता है? टाइटेनियम को कहा जाता है। टाइटेनियम की खदानें भी पाई गई थी भारत में, किस जगह पे पाई गई थी आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगला सवाल, safety matches are prepared using. Safety matches में जो आगे एक तरह का ग-, गन पाउडर जैसा सब्सटेंस लगा रहता है जो जब इग्नाइट होता है फ्रिक्शन से तो it gives you light and energy, heat energy. तो basically it is prepared by using red phosphorus. Next question, a photo electric cell contains metal selenium. Selenium नाम है उस मेटल का। अगले सवाल पे चलते हैं, zinc phosphide is used as rat poison. जो चूहे मारने की दवा होती है उसमें जिंक फॉस्फाइड का इस्तेमाल होता है। इस तरह से ट्रिकी क्वेश्चंस हैं, इस तरह के वन लाइनर क्वेश्चंस हैं कि these chemistry questions are definitely going to change your paper pattern. I tell you these are very important for all the exams as a one liner और as an MCQ. Next question, which is the hardest substance found in human body? Tooth enamel, I told you. Next question, ozone is an, uh, which form of oxygen? So basically it's the form of allotrope O3. Next question, which metal is naturally antibacterial, yani it kills bacteria? It's copper. And last question, which was the first element to be produced after Big Bang? Big Bang is the Big Bang explosion which took place. तो हाइड्रोजन ऐसा पहला एलिमेंट था जो बिग बैंग थ्योरी के बाद रिलीज हुआ था। लास्ट सवाल, if you pour a handful of salt into a glass of water, the water vapor, uh, the water level will. So basically if you have a glass of water half filled, okay, and then you ha-, take a like a full, uh, full, uh, like 2 to 3 spoons of teaspoons of salt and you put down, pour it into the water, what will happen? The water will, uh, I mean the water level will rise, will fall off, or it will remain constant. What will happen to the water? It's a quite shocking to know, but it is science behind it. It actually goes down, it falls down. तो चलते हैं इस हिसाब से हमने ख़त्म कर लिए हैं अपने 100 सवाल chemistry के most important 100 questions which are definitely going to be a part of your upcoming exams and competitive papers. तो हम उम्मीद करते हैं कि आप हमारे साथ इस वीडियो में बने रहे होंगे, आपने इन 100 क्वेश्चंस को ढंग से पढ़ा होगा, हमारे जवाबों को सुना होगा, जो भी कुछ एक आध चीज़ें मैंने एक्स्ट्रा बताई क्वेश्चंस के साथ वो आपने नोट डाउन की होगी as a form of short note या फ्लो चार्ट। तो बस इसी के साथ मिलते हैं, विदा लेते हैं आपसे, मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। उम्मीद करेंगे कि आपने physics की प्लेलिस्ट देखी होगी, general science की मैराथन देखी होगी हमारे वीडियो पे, हमारे चैनल पे जो वीडियोस अपलोडेड हैं। अगर नहीं देखी है तो फिर भी अभी भी बहुत समय है आपके पास रिविजन का। Those videos will definitely prove superb if you are planning them to watch it as a last minute revision. I will post their link in the description box. Hope you watch the video, like the video, comment in the video and subscribe our channel Daily GS Dose. इसी के साथ मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।